खरीफ सीजन की बुवाई लगभग पूरी हो गई है। इस खरीफ सीजन मानसून की मेहरबानी के चलते बुवाई का रकबा रिकॉर्ड तोड़ता हुआ दिख रहा है। मसलन, इस बार खरीफ सीजन के रकबे में 22 फीसदी की बढ़ोतरी दर्ज की है। इस बीच देश में गेहूं का बाजार भी उलझा हुआ दिख रहा है, जिसमें मौजूदा समय में गेहूं के दामों में तेजी दर्ज की गई है। गेहूं के दामों में ये बढ़ोतरी तब है जब त्योहार सीजन शुरू होने में अभी समय है। ऐसे में माना जा रहा है कि इस त्योहारी सीजन गेहूं तीन हजार क्विंटल पार कर जाएगा। हालांकि बाजार को गेहूं के दामों को नियंत्रण करने के लिए ओपन मार्केट सेल स्कीम का इंतजार है। दरअसल फ्लायर मिल्स एसोसिएशन क्यों गेहूं की ओपन मार्केट सेल स्कीम की उम्मीद कर रहा है? डॉट माना जा रहा है कि गेहूं के भाव में मौजूदा वक्त में तेजी है। मसलन, पिछले डेढ़ महीने से गेहूं के दामों में लगातार बढ़ोतरी जारी है। दिल्ली फ्लायर मिल्स एसोसिएशन का कहना है कि जुलाई के बाद से गेहूं के दामों में तेजी है। आलम यह है कि डेढ़ महीने में गेहूं के दाम एक सौ पचास रुपये तक बढ़ गए हैं, जो मौजूदा वक्त में दो हज़ार आठ सौ पचास रुपये क्विंटल पर पहुंच गया है। गेहूं के दामों में मौजूदा वक्त में तेजी है, जबकि आने वाला अक्टूबर महीना त्योहार का है। मसलन, इस साल अक्टूबर में नवरात्रों के साथ ही दीपावली भी है। ऐसे में माना जा रहा है कि त्योहारी सीजन यानी सितंबर के आखिर तक गेहूं के दाम तीन हजार पार कर जाएंगे। इसको लेकर दिल्ली फ्लायर मिल्स एसोसिएशन का कहना है कि गेहूं के दामों में बढ़ोतरी का मुख्य कारण बाजार में गेहूं की कमी है। बाजार में गेहूं का स्टॉक जिस तरीके से उलझा हुआ है, उसको देखें तो कहा जा सकता है कि इस त्योहारी सीजन में गेहूं के दाम तीन हजार पार कर जाएंगे। गेहूं के दामाए में बढ़ोतरी जारी है। त्योहारी सीजन से पहले गेहूं के दाम तीन हजार रुपये क्विंटल पार होने की प्रबल संभावनाएं बनी हुई हैं, लेकिन बाजार को गेहूं के दामाए में नियंत्रण के लिए ओएमएसएस का इंतजार है। Dot Delhi flour mills association का कहना है कि सरकार ने ओएमएसएस के जरिए एफसीआई के स्टॉक से दो हज़ार तीन सौ रुपये क्विंटल पर गेहूं को बाजार में उतारना था, जिससे गेहूं के दामों में नियंत्रण की उम्मीद थी, लेकिन अभी तक गेहूं ओएमएसएस के जरिए नहीं आया है। वहीं roller flour millers federation of India के अध्यक्ष कहते हैं कि गेहूं के दामों पर नियंत्रण के लिए ओएमएसएस का इंतजार है, इससे ही गेहूं के दाम नियंत्रित होंगे। अगर सरकार ओएमएसएस के जरिए गेहूं नहीं बेचेगी तो गेहूं के दामों में बढ़ोतरी तय है। ओएमएसएस के जरिए कितना गेहूं बाजार में आना चाहिए, इस सवाल के जवाब में वह कहते हैं कि जरूरी है कि सरकार गेहूं का import सुचारू करे, इससे गेहूं के दामों में नियंत्रण होगा। वहीं अगर त्योहारी सीजन से पहले ओएमएसएस के जरिए दो हज़ार तीन सौ रुपये क्विंटल पर गेहूं बाजार में आता है तो इससे गेहूं के दाम गिरेंगे। लेकिन सवाल ये है कि गेहूं की सरकारी खरीद पिछले तीन साल से लक्ष्य पूरा नहीं कर पा रही पाई हो, एफसीआई के स्टॉक में सरप्लस गेहूं का गणित गड़बड़ाया हुआ हो, तो सवाल ये है कि कितना गेहूं त्योहारी सीजन से पहले बाजार में ओएमएसएस के जरिए उतारा जाएगा। असल में एफसीआई के पास कुल स्टॉक तीन सौ तीस मीट्रिक टन के पास है। इसी स्टॉक से मार्च तक पचहत्तर मीट्रिक टन गेहूं का बफर स्टॉक बनाए रखने की चुनौती है।
तो वहीं 80 करोड़ लोगों को फ्री अनाज में एक सौ पचासी मीट्रिक टन गेहूं भी वितरित करना है। इस स्थिति में 70 मीट्रिक टन गेहूं का स्टॉक की सरप्लस है। ध्यान देने वाली बात है कि पिछले साल 100 मीट्रिक टन ओएमएसएस के जरिए खुले बाजार में आया था। ऐसे में त्योहारी सीजन के बाद नई आवक आने से पहले गेहूं के दामों में तेजी बनी रहेगी। Bureau report, market times TV.